सब्सक्राइब कीजिए वैदिक जोतिस चैनल को और शाथ बेल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी एक निराशवादी इंसान हर मौके पर सिर्फ कटनाईयों को ही देखता है, जबकि एक आशवादी इंसान हर कटनाईयों में मौके देखता है आपको बोलना ही है तो सब के सामने बोलो, क्योंकि पीट पीछे तो सब बोलते ही हैं आपका आज का पढ़नाम आपके अतीत के किये हुए कर्म हैं, भविश्य बहतर बनाना है तो आज के फैसले को बदल लो आज का पंचांग 17 अगस्त 2021 दिन मंगलवार, सावन मास के शुक्लपक्ष के दश्मिति थी, रातरी तीन बच कर 21 मिलट तक रहेगी, इसके उपरांद एका दश्मिति थी प्रारम होचा आएगी जुएष्ट नामक नक्षत्र रातरी एक बच कर 35 मिलट तक रहेगी, इसके उपरां मूल नामक नक्षत्र प्रारम होचा आएगी आज का राहुकाल अर्था दिन का सबसे असुप सम्में, दोपहर तीन बच कर 42 मिलट सी, पांच बच कर 18 मिलट तक रहेगा आज का भी जीत महुरत अर्था दिन का सबसे सुप सम्में, दोपहर बारा बच कर 5 मिलट सी, बारा बच कर 56 मिलट तक रहेगा आज चंद्रम ब्रिशिक रासी पर रात्री एक बच कर 35 मिलट तक रहेगी, इसके उपरान धनुराशी पर संचार करेगी और आज शूर्य सिह रासी पर रहेंगी, सिह क्रांती की शुप कामनाई धनुराशे 17 अगस 2021 दिन मंगलवार आज अब अंजाने तथ्यों के साथ सहज मैसूस नहीं करेंगी क्योंकि आप प्रयोग ना करते हुए, जानी पैचानी राहो पर ही आगे बढ़नी की कोशिश करेंगी आपके सामने नय ओशर आएंगी, लेकिन आप उनमें से भी उसी को चुनेंगी जिसे अब भली भाती परशित हैं, इसे मैं को प्रयोग अपना पिछला बचा हुआ काम निप्टानी के लिए करें धार्मिक और शमाजी गति वीदियो में वस्ता रहेगी तथा जन संपर्का का दायरा भी बढ़ेगा आप अपने आपको माशिक्वा बहुना आत्मक रूप से ससक्त मैसूस करेंगी प्रकृति आपका भरपुर्श योग कर रही है, अपनी पूरी छमता और महनत अपने कारियों को पूरा करने में लगा दे लोगों के द्वारा किसी प्रकार का आपके उपर बदलाव डाला जा सकता है उनके दबाओं में आकर अपने निर्णे में लाया हुव बदलाव आपको नकारात्मकता देगा साथ में ही नए विवादों की शुरुवात भी इसी के द्वारा हो शक्ती है परवार के लोगों के साथ चर रहे विवादों की वज़े सा आपके अंदर अधिक रोस उटपन नहीं करनी है इस बात को भी याद रखना होगा काम की जगह अटके हुए पेमेंट की वज़े से क्लाइन के प्रती आपकी नाराज की बनी रह सकती है अपने स्वभाव का पार्टनर को गलत फायदा ना उठाने दी बीपी से सम्मंदी समश्य कुछ देर हो शक्ती है शौधानिया गुश्य और जल्दबाजी जैसे स्वभाव पर नियंतर रखें किसी सम्मंदी या पडोसी के साथ बादविवाज जैसे इस सिती बन सकती है घर के वरिष्ट सदश्यों के अनुभा और मार्ग दर्शन पर भी जरूर अमल करें इससे आपको बहतर पढ़नाम हासिल होंगी बात करते हैं लब लाइफ की घर का वाता वरन मधूर बना रहेगा कोई मांगलिक कार्य भी संपन्न हो शकता है आपको अपने सांथे के साथ अधिक शहन उबूती के साथ होने की जोरत है आपका सांथे अधिक तनाओं से गुजर रहा है और आपको सिर्फ ये मैसूस है कि आपके सांथी करव ये आपके प्रती कैसा है और आप उसे किस तरह से प्रभावित हो रहे हैं आपको ये याद रखने की जोरत है कि सच्चा प्यार बिना सर्थ के होता है और ये समय अपनी चिंता को छोड़कर अपने प्रेमी की चिंता करने का है बात करते हैं करियर की अच्छा आपको अपने खर्चों का ध्यार रखना होगा और उन पर अपनी नजर रखनी होगी क्योंकि ये चोटे-चोटे खर्चे आगे जाकर विराट रूप धारन कर लेती हैं हाला कि आपकी वैक्तिक जरो तक कम है पर फिर भी आपको अपने खर्चों पर नियंतार रखना होगा ताकि भविश्य में धन की समश्य उत्पन्न ना हो आपको कुछ अन्यकारियों के बारे में भी सोचना चाहिए ताकि आपके आयर बढ़ सके बिशनेस में प्रोडेक्ट सम्मंधित कामों में कमी से तना उत्पन्न हो शकता है इंपोर्ट-ेक्सपोर्ट सम्मंधित वैविश्य में सुधार आएगा सरकारी नौकरी में अपने कारियों के प्रती लापरवाही ना करें क्योंकि कोई कम्पलेंट होनी की इस्तिती बन रही है बात करते हैं शेहत की आप एक साथ कई सारे काम करनी की कोशिश कर रहे हैं इसका आपके शरीर पर जो प्रभाव पढ़ रहा है वह अब दिखाए देना सुरू हो जाएगा आप अनिंद्रा से पेड़ित हो शकते हैं आपको ये समझना चाहिए कि अच्छा स्वास के लिए अच्छी लीन भी संतुलित खाने और यमित एक्सरसाइट जितनी ही जरूरी है अगर आप अच्छी तरह आराम नहीं करेंगे तो आप पूरे दिन ठकान और आलस अनुभाव करेंगे आज का उपाए आज आप अन्मान भगवान जी के समक्छ दीपक जनाय शुब रहेगा जीवन में हमेशा सकरात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें आपका दिन शुब हूँ